भारतीय बोर्ड सोच रहा है कि Virat Kohli को इस T20 World Cup में शामिल ना किया जाए। ये मेरे लिए बड़ी हैरानकुन खबर थी, मगर सोर्सेज कोटेड ये खबर और उनकी जगह पे क्या प्लान है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और Virat Kohli को क्यों शामिल नहीं करना।
Virat Kohli को वर्ल्ड कप के स्क्वाड से ड्रॉप कर दिया जा सकता है।
Virat Kohli को बाहर करने का मकसद है हिंदुस्तान अपने माथे पे खुद मोहर लगा दे। ये जो वेस्ट इंडीज की पिचें हैं, ये डेढ़ सौ वाली पिचें हैं, ये डेढ़ सौ वाली पिचें हैं। यहाँ ये चुन्ने मुन्ने दो चूजे थे, ये नहीं चलेंगे।
कोहली का इवन के ठीक है Jaiswal बहुत तगड़ा खेले, वो तो खैर मुझे लगता है ओपन ही खेलेंगे, और अगर वन डाउन पोजीशन पे अगर Virat Kohli नहीं होते तो शायद शुभमन गिल के साथ जाएं या सूर्य कुमार यादव के साथ जाएं। बट इन सब ऑप्शंस के मैं मेरी ज़ाती एज बीइंग स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मैं समझता हूँ कि Virat Kohli की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है।
क्या T20 World Cup Virat Kohli नहीं खेलेंगे? ओ Virat Kohli जिनके नाम से पाकिस्तान थर थर कांपता था, ओ Virat Kohli को क्या T20 World Cup से बाहर कर दिया जाएगा? जिस तरीके से Virat Kohli वर्ल्ड कप में अपने बल्ले से काफी धमाल मचाया था, उस Virat Kohli को आप बाहर करने के लिए कैसे सोच रहे हैं? इस पर पाकिस्तानी मीडिया क्या कुछ कर रहे हैं जो तो आइएगा सबसे पहले करते हैं इस वीडियो को वॉच।
भारतीय बोर्ड सोच रहा है कि Virat Kohli को इस T20 World Cup में शामिल ना किया जाए। ये मेरे लिए बड़ी हैरानकुन खबर थी और हार्श कॉल ली जा सकती है, यानी उनको शामिल ना किया जाए। और उनकी जगह पे क्या प्लान है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और Virat Kohli को क्यों शामिल नहीं करना। उनकी सोच में ये है कि Virat Kohli जो हैं वो उनका स्ट्राइक रेट T20 के मुताबिक नहीं है, वो एंकर रोल करते हैं मगर वो वनडे क्रिकेट में तो चल सकता है, T20 में नहीं चल सकता। और मैं हैरान हूँ इस सोच पर कि इंडिया Virat Kohli के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा रहा है। ठीक है, आपके पास यंगस्टर्स बहुत अच्छे आए हैं, इसमें कोई शक नहीं है, आपके पास ऑप्शन भी हो गए अगर Virat Kohli नहीं भी खेलते हैं ऑप्शन, बट अगेन आप मतलब you are thinking about Virat Kohli जो कि हर प्रेशर मैच में स्कोर करते हैं, और मैं समझता हूँ कि वो दुनिया के वाहिद बल्लेबाज हैं जो प्रेशर कंडीशन में सबसे अच्छा खेलते हैं। आपको पाकिस्तान के खिलाफ एडिलेड के मेलबर्न के मैदान में 82 रन not out नज़र आ रहे होंगे, मगर उन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ भी 50 की, उन्होंने एडिलेड में बांग्लादेश के खिलाफ 50 की, फिर वर्ल्ड कप का जो सेमीफाइनल आपने इंग्लैंड के खिलाफ खेला वहाँ पर उन्होंने 50 की। कहने का मतलब हर प्रेशर का, एडिलेड में जो बांग्लादेश के खिलाफ मैच था वो प्रेशर मैच था इंडिया का, ठीक है। नीदरलैंड वाला आप छोड़ दें कि नीदरलैंड की टीम है उसके खिलाफ तो Virat Kohli कर ही लेंगे, मगर ये तीन प्रेशर मैच थे और तीनों में उन्होंने रन किए हैं। फिर वर्ल्ड कप उठा के देख लें, फाइनल में उन्होंने रन किए हैं, मगर आपको ये लगता है कि उनका स्ट्राइक रेट अच्छा नहीं है, और मुझे ये लगता है कि उनका जब मन करता है वो हिट कर सकते हैं। और इंडिया इंडिया को हो रहा है कि नहीं Virat Kohli में वो नहीं है, और Rohit Sharma तो खेलेंगे ही खेलेंगे, मगर Virat Kohli नहीं खेल पाएंगे, जो सोर्सेज कोटेड हो रहा है कि हो सकता है कि उनको ना वर्ल्ड कप स्क्वाड में शामिल किया जाए। और ये क्रिकेट फ़ैन के लिए बड़ी हैरानकुन बात होगी कि इंडिया इतना अब समझे कि ओवर कॉन्फिडेंट हो रहा है या उनका प्लान है कि नहीं Virat Kohli से बेहतर हमें यंगस्टर मिल गए हैं। और अगर आ, उनका प्लान क्या है इंडिया का कि अगर Virat Kohli नहीं होते तो उनके पास है कि शुभमन गिल या Jaiswal, इनमें से किसी एक को ओपन कराएं और नीचे मिलें, या सूर्य कुमार यादव उनको नंबर तीन पोजीशन पे ले लाकर खिलाया जा सकता है। और अगर सूर्य कुमार यादव और फिर के एल राहुल भी हैं, वो भी नंबर तीन पोजीशन पे खेल सकते हैं। और अगर सूर्य कुमार यादव नंबर तीन पे खेलते हैं जो कि टी ट्वेंटी के नंबर वन बैटर हैं, तो फिर चौथे पांचवें नंबर के ऊपर उन पर रिंकू सिंह, रिंकू सिंह है, शिवम दुबे है। ये इनसे विराट मतलब Virat Kohli का इवन के ठीक है Jaiswal बहुत तगड़ा खेले, वो तो खैर मुझे लगता है ओपन ही खेलेंगे, और अगर वन डाउन पोजीशन पे अगर Virat Kohli नहीं होते तो शायद शुभमन गिल के साथ जाएं या सूर्य कुमार यादव के साथ जाएं। बट इन सब ऑप्शंस के मैं मेरी ज़ाती एज बीइंग स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मैं समझता हूँ कि Virat Kohli की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। आप जितना मर्जी आप जीत लें, आप जो मर्जी कर लें, जब प्रेशर कंडीशन आएगी तब आप देखेंगे। और बाकी आपको लीग्स में आईपीएल के अंदर आपको लगा है कि ये हमारे पास और बहुत ऑप्शंस हैं, तो फिर क्यों स्टिक रहें हम Virat Kohli पे।
Virat Kohli को वर्ल्ड कप के स्क्वाड से ड्रॉप कर दिया जा सकता है। अब दोबारा से शुल्ली छोड़ी गई है, दोबारा से एक खबर को लीक किया गया है और लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू देखना चाह रहे हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट है Virat Kohli के फैंस से कि ऐसी तबाही मचाएं, ऐसी तबाही मचाएं कि कभी ये लोग सोचे भी ना। कौन ऐसे सोच सकता है कि वो बंदा जिसने आपको बुरी तरह से, हमारे से बुरी तरह से इबरतनाक हार आप लोग की होनी थी अगर Virat Kohli ना होता, किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं बचना था किसी ने। इतनी बुरी तरह से पाकिस्तान ने इंडिया को वर्ल्ड कप में नब्बे हजार लोगों के सामने हराना था, उस बंदे ने आपको हारा हुआ मैच जितवा के दिया। फिर आगे से खबरें आती कि Virat Kohli T twenty team का हिस्सा नहीं बन सकते।
आप Virat Kohli जैसे दिग्गज प्लेयर को आप बाहर करेंगे तो कभी नहीं वर्ल्ड कप जीतेंगे, ये मैं लिख के दे सकता हूं। जिस तरीके से Virat Kohli एक मुश्किल सिचुएशन में बैटिंग करते हैं, काफी टीम को निखारते हैं और टीम में काफी वो इम्पैक्ट डालते हैं। और जिस तरीके से आपको याद होगा कि हारिस रऊफ जो दो ओवर में 40 रन बनाना था, सिंगल Virat Kohli ने हारिस रऊफ और मोहम्मद नवाज को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न के ग्राउंड में किस तरीके से दिन में तारे दिखा दे, वो है Virat Kohli. आप Virat Kohli को बिल्कुल वर्ल्ड कप से ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। आपको क्या लगता है, क्या Virat Kohli को T20 World Cup खेलना चाहिए या नहीं? आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को लाइक और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसा ही लेटेस्ट अपडेट के लिए।